आज के शो में हम एक बड़ी इंपॉर्टन डिशू के हवाले से बात करने जा रहे हैं और यह बात करेंगा जम रिस्क के हवाले से क्योंकि हर शक्स हमारे आसपास जिसको हम देखते हैं वो अपने रिस्क को लेके परिशान है और रिस्क वो ऐसी चीज़ जिसका वादा खुदा बसुर करो परता बातने खुद किया है और बहुत सारी जग़ों पर आने कहा हुआ है कि तुम्हारा रिस्क और तुम्हारी मौत का वक्त इसका ताइन पहले ही हो चुका है फिर भी हम अपने रिस्क की टेंशन में बहुत ज़्यादा रहते हैं जो परिंदा भी अपने घर से बाहर निकलता तो उसको पता है कि रिस्क का आधा तो अल्ला ने किया है तो उसको रिस्क तो मिल नहीं है लेकिन हम यह देखते हैं कि अश्यफौल मखलुकात इन्सानों में सबसे ज़्यादा आजकल जो एक्जाइटी और जो डिप्रेशन पाया जाता है वो रिस्क की टेंशन की वज़े से क्योंकिए सम्हाओ हमें तवक्ल की कमी है और फिर एक और चीज़ जो हम फेस कर रहे हैं कि पहले बरकत बड़ी होती थी एक मस्दूर सारा दिन मेनत मस्दूरी करके जो लेकर आता है आपको जो पूरे महीने के बाद एक सैलरी मिलती है आपको ये डर होता है कि ये पूरी होता जाएगी ना कि ये ऐसा तो लिए ने कि बीस दिन के अंदर अंदर खतम हो जाएगी उसकी बड़ी वज़ा ये है कि हम फील करते हैं कि हमारे रिस्क में वो बर्कत नहीं रही तो आज हम इस हवाले से बात जरूर करेंगी कि ऐसा क्यूं है कि हमारे रिस्क में बर्कत कम हो गई है बर्कत नहीं रही हमारे ऐसे कौन से आमाल हैं जिसकी वज़े से हमारे रिस से बरकत ऐसे दिन बदन उटती चली जारी है तो इस सवाले से बात करेंगे हमारे साथ मौज़ूद है मुफ्ति इमरानुना कल्यानी साथ हमारे साथ मौज़ूद है अलामा जामन जाफरी साथ औरमासात में मौझूद हैं, मुफ्ती सेयत नूर रहमानी साफ, औरमासा मारी बहुत प्यारी बेहनी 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 जिस्कॉलर आईशा बिलाली हैं, मैं आप तमाम तो लोगों को खोशाम देद कहना चाहूंगी, और सबसे पहले तो नूर भाई, सबस्वाल आप सब लोगो खालाली हैं, इनल्हा यर्ज़कु मैं यह शाहूं बिखरे बहुरे हिसाब, वबूद हैं, विस समा रिसकुकु में, वग्ती बहुती हैं, और सबानी साफ, लूर रहमें, आप सब लाभा रिए गारु और दूरु सम्हां हुआ को वेर बहुती हुती हैं, औरु औरुद काइनात को सजाया महकाया और जिनके दम से आज रोनके हैं और जिनके दम से आज मसाज़ित के अंदर वो अजाने हैं जिनकी बरका से आद्बी रुहानियत मौजूद है सजी दिन इमाम हुसें रदियो लाह ताला और आपके तमाम रुफगा और तमाम असहाब करवला बड़ा अच्छा है कि सवाल आपने किया रिस्क के हवाले से सबसे पहले तो जहें में रखिए है रिस्क कहते किसे है अगर आप मुफरिदात को पढ़े इमाम राखिब अस्वहान ये रह्मा तो हर वो चीज जो अल्लह ने आपको नेमत दी है वो रिस्क है आपकी फर्मा बरदार औलत आपके लिए रिस्क है शोहर के लिए अच्छी बीवी और बीवी के लिए अच्छा शोहर दुनिया की बहुत बड़ी नहमत है आपके वालदें हायात है तो आपको तसली देने वाली आपकी मा मौझूद है तो ये बहुत बड़ी रिस्क है इत्रीन रिस्क है पिर वो दुनियाईवी अजबाब पर आजए जो हम माददी अजबाब कहते हैं यह आपके लिए रिस्क है इन्नला यर्जुकु मैं यशाओं बगानिसाब अल्ला सुभानों वतार जिसको चाहे बगार हिसाब कितार रिस्क अता फरमाएं और जहन में रख चार्ज करवाया तो बैलंस आती साथ मेसिज आया कि आपके पास एक हजार एंबी जहें इंटरनेट फिरी सुरिएगा आपके पास एक हजार जो है कॉल्स का जहें डीटा वह फिरी और आपके लिए एक हजार मैसेज़ज फिरी जहन में रखिएगा अब मिसाल देता हूं अ हजार रहमतें बिमारियों से शिफा और रुकावटें दूर कर दी गई एक हजार रुपे कमाना है मगर आपने चिटिंग से कमाया जैसे चिटिंग से कमाया एक हजार बिमारियां एक हजार तकलीफ एक हजार आजमाईश एक हजार रुकावटें और वह हजार रुपे आने वो आपने मश्गूर वाकिया सुना है और हमने बढ़ा है बच्पन सुनते वारे हाथे मौला एक काइनात नमाज पढ़ना है और वो आप जहना साहिल आता है और वो नहीं उनका गोड़े से जो है जो है जैन को निकाल लेता जी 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 वो अच्छा आप क्या कहते हैं कि अगर ये मेरी नियत इसको देने की थी बगए इसने चोरी करें रिस्क अल्ला ने पहले से लिख दिया अब आपके नियत है कि आप उसको हलाल तरीके से ले या हराम तरीके से ले अगर आपने हलाल तरीके से लिया तो अल्ला की रहमते बरकते होंगी, औलाद फर्मा बर्दार भी होगी, घर में बरकत भी होगी, सबसे बड़ा जहनी सुकून भी होगा, वरना ऐसा होगा, आप करोण पती होंगे, आपके पास बेंतहा पैसा होगा, आप परशान होगे, या मेरे दो केंटरेनर वहां फ़स ग कि हवाले से तर्माम मुट्खियान ने खुद भी कहा है, कि अपने रिस्क को लेके कभी भी अपना एमान मत खराब करो, क्योंकि तुम्हारा रिस्क तुम्हें ऐसे ही तलाश करता है, जैसे तुम्हारी मौत, तो यानि कि मौत जैसे बरहक है, आनी है, हमें ढूड लेगे हम जामी होगी, हमारे रिस्क भी हमें ऐसे ढूंड लेगा, क्योंकि वो खुदाय बज़ूर को परता है, वो तो एक पत्थर में भी चूंटी को रिस्क देता है, तो फिर जब हम बाहर निकलते हैं, तो फिर क्या ही बात होगी, यह जैसे बड़ी ची बात की, हम सिर्क के हमें रिस्क पैसा है, खाने पिने की चीज़े हैं, रिस्क में और क्या कुछ आ जाता है, मैं चाती है जर इस भी रॉशन डाले, और खुद बालाहिए, बिस्मिल्लाइ रह्मानी रहीम, जो कन्फीजन पैदा हुई ने, उम्मत के दर्मयान में, इनसाने को दर्मयान में, वो हु लिदा की तर्स रिस्क है, जिसको खुदा Strh can है, और जिसको अन्भीया ळैयमा आयमा य 2019 ने, जिसको रिस्क कहा है, उन्हों ने कभी बी जब्रिब माँगे तो इस रिस्के लिए रि casi seubr шukur अताफर्मार रिसक किकानात अताफर्मार विसके सब रिसक में आजाते है। ठीके कि मासुमेन का जो तरीक आज़त है और खुडा की बारगाह में च्किनदाब करने का जो अंदाथ है उनका अंदाथ यही है क्योंकि है आगी लिश्ख न झाना, इसका तो उने वादा किया हुआ है, इसकी हमें फिक्र नहीं है, तुक है, दुनिया में आने के बाद, जो हमें फिक्र करनी है, वो यह है के उस अल्लह ने, तो सब को, हर इनसान को जो भी पैदा होने वाला है हार एक को अक्षेत टॉहीद ही फर पैदा किया इसमें तो इसमें अपना महहाल माश्रा होता है जो इसनान को मुट्रिफ मेंने किसी हम इसाइइ की घर पैदा जो होड़ी है दिया ता ये तो मुझे बादम सब्रक्रा प्रम्द ईष्ञ करें इस्लाम तो बत रिख्कों तुरूंस है । हम कहते हैं शरीयत नू, शरीयत इबराहीम, शरीयत मुसा, शरीयत इसा, शरीयत मुहमदी, यह तो अपने अपने अदवार के लिहाज से इनको मुक्तलिफ नाम दिया गए, लेकिन दीन तो एगी था इसलाम, खुदा एगी था, हर नभी वो पेगाम लेकर आया, तो हर नभी न आम ने जो दुआ मांगी है, यहां तक रसुल खुदा ने जो दुआ मांगते थे, रब्व जिदनी इल्मा, सारा इल्म था, रसुल जादा इल्म किसके पास होगा, इल्म का शहर, मदीन तो दुल्म है, जिनके लिए, हदिस अप्रुसियम मेंने का, मैंने काइना तो खलकी रब्व जिदनी इल्मा, वो रिस्क इल्म को फिर वे तलब कर रहा है हो, हमारे हाँ जो है, असल में जो रखा जाया है, तो सीरत मासुमीर, आइमा अउलिया के सीरत में पास जो है, उनके पास रिस्क का मफूम यह है, रिस्क बसरात अता कर हमें, रिस्क समात अता कर, रिस् जो वारी की शहत तो स्लम्ब्ने कर रहा टार कर तेंगे ये जो रिस्क हैं जो ने हमारे चाहिसे अभी अज you आए घ्रवार रहा रहा है थे हमें द्र लख्य कि ये वह ने वो रिस्क है जो बगार मांगी मिल गया अब हम नहीं अब ही तर्ही बार मेरे जहिए सवाल पीदा हु पहुता है वह क्या रिस्क है जो शोहदा को पहुंचता है वैसे पहर इसलिए रहा हमारे रिस्क है बुन्याई दोर पर तो इन दोन हज़रात ने बड़े च्छी गुफ्तगों की रिस्क आवाले से जो दूसरे पहलो है उन चीजों के जिकर किया लेकिन एक जो इसका इजमाल आफ़ाल जो इतलाग होता है वह खाने पीने की चीजों पर जिससे इनसान की अपनी माद्दी दुन्या बरकरार रहे और इसलिए उन चौदा करीब जिनके आप इशारा कर रही है वहां पर वह बकायदा खाने पीने के निजवाय भी कर रहे हैं कि ऐसा नहीं कि रूहानी द कि मैंने जिन्नों इसको तखलीग किया इसलिए कि मेरी अबादत करें मैं उनसे रिस्क का मतालबा नहीं करता बलके नहीं चाहता को मुझे खिलाएं इनल्लाहु रजाकु दूल्गूतिल्मतिंग खाने पीने की चीज़े तो आल्लह पाक खुद उनको देते हैं मा उरिदू कि मुझे खाना खिलाएं इसकी में इनसे मतालबा नहीं करता वा तामाव में न मिंजू सूर्ए उसके अंदर फर्मय माहून के अंदर कि आल्ला पाक ने भूग किया आलत में उनको खिला है हम जो बात शूरु है आपने कि रिस्क ने इनको पाते हैं बरकत क्योंने रिस्मर हमारे आजकल और हर कोई परेशान क्यों हैं, फिकर मंद क्यों हैं, लेकर रिस्क के हवाले से फिकर मंद होना वह भी एक फर्द किया है, लेकि उसके लिए एफर्ट करना, भागदोर करना, कोशिश करना, तलाश करना, ढूंड़ना, वह भी तमाम मखलुगा के जिम्में करार हम बड़ी अच्छी मसाले तो दे देते हैं, परिंदे लेकर खाली पेट निकलते हैं और शाम को भरे पेट जाते हैं, लेकि उन परिंदों की एफर्ट में कभी देखता हूं, आप कभी द्रस के आसपास बैट जाएं, पूरा दिन उसका रिस्क की तलाश में गुदर जाता अब हट्डियां फेक दी हमारे लिए बेकार हैं, लेकिन आप सल्लाश में फर्माया कि उनको निजासत के साफ करने में समान ना करो कि इसके अंदर बात में गोश्च चड़ा जेते हैं, और वो जिनात के लिए रिस्क बन जाता है, वो हट्डियां उखाते हैं, यसी तरह हम जितनी पी चीज़े खा रहे होते हैं, उसमें कोई नो कोई चीज हमारा है, वो एक जो बच जाता है, अब वो कहीं नकिन चूंटियों का कीड़ मकोड़ा कर रिस्स बनके पहुंचता है, अल्लापाक की तरफ से, इनसान के भी यही है, बरकत क्यों नहीं है, एफर्ट करना, कोशिश करना क्यों जरूरी है, वादा तो अल्लापाक ने फर्माए कि थे, जमीन गल्ला उगरा, गंदों उगरा, सब्जी उगरें, सब उगरें, हमें नज़र कुछ नहारा रहा है, वो बैक्टरिया आज़रीया थे, वाकि कुछ भी नहीं है, वो बैक्टरिया भी नज़ है, ऐसे नहीं है, ठेले पाँ वो बस उपर से फरिश्टों नहीं लागत रखे और हमने जाकर खरीद लिये, एक आम के पीछे इतनी बड़ी स्टोरी है कि अगर हम जाया उसके बीज़े, कितनी महनते किसान की, बीज और खाद, और पतर ही क्या कुछ, तो महनत जरूरी है, रही बात, बरकत क्यों नहीं, देखें बरकत क्यों नहीं है कि हमारे जमाने में घर के किराय, बिजली का बिल, गाड़ी का पेट्रॉल, बच्चों की तालीम, इलाज मॉालजा, अर्णिंग लिमिटिड है, और स्पैणिंग अनलिमिटिड है, पुछ हमारी, वो समझजे किस कि इसके जम्हदार करा दें कि जारे महंगाई इतनी हो गई है कि उस महंगाई के दौर में इसान को सारी चीज़े मैनेज करना कि घर भी लेना है अपना खरीजा और किराय पे लेना है किराय पे लेना है गाई से घर आजकल सश से सशा 15-25,000 का मिलता है पर इसके बिजली का बिल भरतना आपको मेंगाई बिर बच्चों को पढ़ाना भी है गैस का बिल भरतना इसी चीज़ के अंदर इंसान जो आप कह रहे हैं मजदूर तंखा लेकर आदा है बीस दिन तो आप बहुत कह रहे हैं यह हम जैसे को तंखाय जो ना दस दिन में सारी टेंशन गेट से बाहर किया है घर के अंदर फिर टेंशन है वो टेंशन ही होती है अगले नेक्स दे बंदे को कुछ नबुछ दे रहे हैं अब हमारी खाहिशा जो है बहुत जारा बढ़गी है मैं मुझे आप यह बताएं आईशा आपकी क्यों आप्ड़रेशन है हम बहुत सारी चीजों का जिकर तो करते हैं ठीक है महिंगाई भी बहुत है लेकिन वो जो कहते हैं बरकत वला अंसर के एक पहले दस्रकान बिशाय जाता था उसमें बैट की दूआ की जाती थी और वो चाहिए थोड़ा सा खाना होता था लेकिन वो सेंकड़ों लोग पेट भ होता है पहले हम देखें के लिमिटेड हमारे कुछ होते थे खाने के हमने कड़ी चावल बना लिये या मिर्यानी बना ली दाल चावल बन गए इस तरह की चीज़ें बन दिनी अब खानों की बहुत सारी वराइटीज है ठीक है तो अब बच्चा कहता है हमें कि नहीं मुझे यह नहीं खाना है मुझे तो वह वाला खाना खाना है जो के महंगा है इसी तरह से हम लिबास की अगर बात करें तो पहले लिबास एक लिमिटेड था कि आपको अराम से मिल जाएगा और पहले भी आईशा होता था था कि एद पर नया जोड़ा पहन रहे है वादा उसी वह अगर जोड़ा पहना है तो दुबारा आप यह नहीं सोचेंगे कि नहीं दुबारा से मैं इसको कहीं रिपीट नहीं कर सकती है तो यह हम मौशरती तौर पर थोड़े से तंग हो गया है हमारा जहन जो है वह तंग नजरी की तरफ अब बढ़ता चला जा रहा है हम शुकर ख जाए इसके के वह शुक्र अदा करे अब वह एफर्ट शुरू कर देता है और इस एफर्ट में जो उसकी खुशाली वाले जंड़गी होती है ना वह खुशियां वह सारी साइट पर कर देता है और वह उस टैंशन में गुजारता है कि अब मुझे आइंदा क्या करना है थी बलके अपने बच्चों को भी शुकर करने की आदट डालिए हम कहीना कहीना यह सोचने लग जाते हैं, यह हमारे अंदर है, यह फित्री अमल है, मैं अच्छा लबास पहनूं, मेरा जूता अच्छा होना चाहिए, मेरा पर्ज जो है वो अच्छा होना चाहिए, नहीं मैं इस बैठ सकता हूँ, नहीं मैं इस तरह से खाने, अगर मैं दस खाने अपने बच्ची की शादी में नहीं रखूंगा, तो लोग क्या कहेंगे, ठीके, इस तरह से करके हम अपने आप पर इतना बोज डाल देते हैं, खास तरपर हमने रिखा, कि माबाप जो होते हैं, जब बीस लाग का करजा लेना पड़े, वो लेता है, क्या हुआ, अच्छा हम, मैं अकसर लोगों बच्चों को समझाती हूँ, कि नहीं ये नहीं करो, आप ये जो बीस लाग का करजा लेकर ये वली में कर रहे हो, ये शादियां कर रहे हो, ये आपको आइंदा के दस सालों में इसा परिशान करके रख देंगे, वो क्या करता है बच्चा, ये तो करता है कि मैं डेल लाग का शरारा लूँगा, ये मैं बहुत वो बता रही हूँ, जो कम से कम है, ठीक है, वो डेल लाग का शरारा लेकर, वो सारी चीज़ें तो तयार कर लेते हैं वो एक दिन के लिए, लेकिन अगले 20 साल तक वो बच्चा जिस तरह से सर्वाइव करता है तो वो वो ही जाना सकता है, वो जो नमूदो नुमाईश की वज़े से जो आप ऐसे करच करें, मारे साथ कॉलर भी मौजूद है, तिबद से, स्लाम लेकुम जी, वाले सुलाम, जी, कौन सा बात करें, मै मैं मॉराजभा ह मुएल ? मैं पूछना जाता हूं पेरी बेन, सलाम, जो जो जटेख रहा है, को स्लाम करता हूं मुराद भई कर्ад कर्या है जा करता है। कि अब早我跟你 नहीं जा बुप दिमैन चैते हैं कोई मुझे लुक अब मेरवान हनु की अपने काम क क्या घरते हैं। मैं मेरे मेरे में में। जोब के लिए पाल नहीं कुछए प्रिच्छ और हमाँ हता हुए। अचा, ठीक, सब आपके कि रिष्टे की बात भीहे खल रहे है। मेडम, मेरी मेरी जोप का उपानी है। और साथ साथ प्तारे है कि आप बिमार भी सिए? नहीं जान सकते हूं? जान सकते हैं? अचा जी में गिराज था तकरीबां 2011 मेना अच्छा उस टाइम पे मेरी वालदा साथ जिन्दा था था ना आच्छा वो भी पोट हो गया 2016 मेना मैं अभी यतीम हूँ लेकिन अल्हम्दलिल्ला अल्हा का शुकर है मेरी बाई सलामत है मेरी माँ सलामत है ना जो तारे मोली ने करें अल्हा की जात है ठीक है मुराद भाई हम इस सवाले से आपको जवाब देने की कोशिश करेंगे बहुत शुक्री आपकी कॉल का और मैं कराम से इसका जवाब मांगने की कोशिश करेंगे लेकिन चोटी सी ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद आपको एक बाद फिर से खुशामदेत कहते हैं जी हमें मुराद साब की कॉल आई थी तुर्बत से और उनका सवाल जो था वो आप लोगों ने सुना भी और वो तीन उनके मसले थे वो ये थे कि एक तो बिमार भी है वो गिर के थे उसके बाद उनकी पास ज की अपने और फिरका जॉति हैं से उनके पर гр Alda को ने जाय करें के दो आ्चवर आफ इसके उनके पर उसके बिल्कुल मेरे जहन में यही बात थी कि इस तरहा से भी अगर कोई काम करते हैं तो अभी शुरुवात करें ताके जो बच्ची अपनी देने वाले हैं वो भी यह बात लाजमी सोचते होंगे कि जिसको हम अपनी बेटी दे रहे हैं आया वो उसको दो वक्त का खाना खिला सकता है उसे लिवास फराहम कर सकता है या नहीं कर सकता है तो हो सकता है कि दुनियावी एतबार से ये रुकावटें इनके आती हो इसके इलावा अगर किसी भी तरहा की कोई भी रुकावट है तो सुरह फातिहा और दम करते हैं और खुदा से दौा करते हैं तो इन्शाला आला आला के मसले को जरूरा है और साथ में सद्का भी दिया और सद्का तो तब ज्यादा देना चाहिए जब आपके पास कुछ भी ना हो कुछ यह ज्यादा इंपॉर्टन्ट है नूर भाइं मुराद भाई यह जितने लोग यंग्स्टर हमारा पुराम देख रहे हैं आपको सबसे पहले आपके लिए आपको मायूस नहीं होना आपको अल्ला सुभाना की बारगाह में जुकना है सजदा करना है अल्ला सुभाना की करीब होना है उसके बाद आप देखें हम अभी जो द मुझे मौला काइनास सेदा अली शेयर खुदा समझा रहे हैं कि वो जिनके बच्चे जन्नत के सरदार हैं वो मुझे समझा रहे हैं कि कोई भी महनत काम में कभी शर्म नहीं होता है स्टेटस मैं इस कैलिबर मेरा कैलिबर बहुत बुले दे मैं नॉबल फैमिली से ब्लांग रिक्षे वाले हमारी खान का मैं बहुत सारे लोग जो काम कर रहे होते हैं हदरत हमारी काम में बरकत नहीं पसंजर आके बैठती नहीं माल बिकता नहीं है मिरे नियत में फुतूर है कि मैं आज इतना कामा लूँ कि बस मुझे एक दू हफ़ते की ज़रत न पड़े अगर आ तुम लोगों को नफ़ा दोब के अल्ला आसमान से उतौर ओऊरेगा और तुम्हारे रिस में अला बर्कत आफरमा जाएगा तो देखना यार रखना माल और चीज़ है बरकत और चीज़ है आज सारे लोग मल की पीछा बागते हैं जबी बरकत से में आपतुल में भी तो कम मेरे दो स्वालें, एक स्वाल मेरे जिए अभी नाशुक्री की बात हो रही थी, बेस्परी की बात हो रही थी, तो दुनिया की दौड़ की नते हो चुछी है, मदिहां के आप चीजे जो पहले एक याशी समझी आती थी हम जरूरत बन ली है और हम उन चीजों को हासिल करने के जायि प्रेशन के तरिक होती है, उसमें जायरी बात है तो, तो चीज़ के वाई मैं आप झाहरे करें होती हुदे होती है और अःज की शNewर काम करते है उसमें जाहरी बत्के दा मिरी आप जाहरे हो तो आस आपर उनिंशे तो पूरा नहीं करें हो थी अग। जोर्ण इसमें जो हम लगे में इस समय सकते हैं और फिर जब एक चीज जो छूट बोल के बेच रहा है उसकी बहुत बिकरी है जो एक आदमी इमानदारी से काम कर रहा है वो भीजारा बहुत पीछे लाए इस सही पास कीघारी जो पीज़ा पिसे की बनाठी बैच रहा है और फिर शोट वूरी नाबस ने बता रहा हैं और वह बहुत सारे इन्फूंसर को आपना जो बहुत पासे की बन्यात पे बहुत नियत आगी ना वह बहुत सारी गर्मयारी चीज़ें लोगों को और फिर यह बहुत करें यह ना शुकरी का अंसर जो अलामत साफ उन्हें बेयान किया इससे कितनी ज्यादा जो आईशा ने वहले बात की थी बे बरकती होती हमारे चीज़ों में जो पहले सवाब का सवाल चल रहा था उसे इस मुत्तस्रें करते हुए वो यह ना कहें कि रिस्त नहीं मिल रहा है उनको रोज मिल रहा है उनको ना बोकित नहीं सोते हैं बात यह कि उसमें इजाफा कैसे हो जाया है इजाफे के लिए जरूरी है कि हाकीम लुग्मान ने अपने बेटे से कहा था कि बेटा जब रात को सोया करो ना तो कापी बनाओ और उसके अंदर लकी कीज़ों पीच में और लिखो कि आज के आमाल हसना और दूसरे लिखो आमाल कभीहा और जब रात को सोने लगो तो सोन अबना ये मुरत करोगे अपने हाथों से नेकी लिखोगे अपने आफ़से खुद अपनी बराइए लिखोगे खामिया लिखोगे अपनी तो किसी के ऐसा दिलाने से तुम एसास नहीं होगा जब खुद लिख रहा होगा कि पूरा दिन गुजार देता हूं फक्त नेकी एक है और बराइयें, दसक्रा रह समय है, तो कहीं चैये और खाने पेने का रिस्क हो, चैये वो रुखानी रिस्क हो, और यहां बादी मामलात हो हो, यह ल्क्ति आमल मुंसे छोड़ की गया है कोई खलाती मुंसे ऐसी हुई है कि रिशक नियुक्ता से यहां तंगी आ गई है यहां कमी को गई है और यह लुग आमल मुंसे छोड़ गया है इसको गोहरा ना चाहिए दूसरी बाद रहे कि हमारा मिजाज यह होगिया है कि हल मिज़िद फ़िया ऩजीं होने चाहिए कि अच्छीज हम धेखें कोई नेकन में कोई नेक आमल हो जाए कि citizen WOR कोई नक्षी लेखें कोई में क्र देख इंग्न हॉजा हर आमल पर हमें आदत पार किने चाहिए है कि रहें इसलिए कि हमें नहीं पता है कि मैं सोच हूँ कि दिन गुज़ जागा शाम को खुदा की बारा के बैठो मुझे मालूम है जिन्दा रहूंगा शाम तक है यह बुस्ता है बात यह कि जो आदत हमारे रोजमार की आदते हैं बहुत सारी चीज़ें देख खुदा की तरफ से कमी की नहीं है कि कि अनदर निजाम य कर दूमें को यह प्रोग्राम लगती हैं जिन से हमारे मसाइल हाल हो सके दूसरा यह के मुझे नपने हज़ड के बारे में बात करें यह अब से जी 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 मधिया मेरा जो मसला है वो इस अब से जादा आप हल कर सकती है अगर आप चाहें तो अच्छा बताएए इन सबसे में दूाओं की गुजारिश करूं ही लेकिन आप से गुजारिश है कि आप परस्टेली मुझे कॉंटक्ट करें क्योंकि देरा मसला जो है वो आप परस्मेली हलका सकती है आप और आपके हजबन मैं बहुत तिनों से आपसे बात करने की कोशिश कर दी हूं लेकि रदाता नहीं हो बार आप से चले चले हमारी चले फाइजा मैं अपनी टीम से कौंगी कि वो फिर वो आपसे वो कॉंटक्ट भी कर लेंगी अच्छा ये कोई वजीफा मैं चाहूंगी ज़रा वजीफा बत सुर्यासिन की बिल्कु आखरी दो आयते हैं बिल्कु लास इन्नमा अम्रहु इदा अराद शेयान आयकूल लहुकुन फैकून फस्बहान लदी बियदीह मलकूत कुली शेयु महीली तुर्जाउन ये इतनी पावरफुल आयते हैं अगर इनका इतकात के साथ कोई बी ताद बीना हो चलते फिटे पढ़ लें तो अपना वो काम जहन में रखें जॉब हो घर हो बेरोज़गारी हो शादी हो कोई भी नियत से पढ़े ना इन्शालला इसकी बरकत से मसल्हाल फरमाएंगे रिस्क के हवाले से खास्तोर पर अल्ला का नाम रिज्जाक तो या रिज्जा वयालम मुस्तकर्रहा वमस्तवदाहा कुलुन फी किताब मुबीन ये बड़ी जबर्दस इसका तरजमें पढ़ लें साथ में अब यह वक्तसर पर तरजमा नहीं करूँगा लेगा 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 व्याला पाक ने फरमाई हर जानदार जो बी स्कूल प्राइविट स्कूल में पढ़ाती थी और दो बचे हैं मेरे ना उसकी बाद स्कूल बंद हुआ स्कूल खत्म हुआ तो फिर मैंने होम टूशन देना शुरू कर दिया लेकिन होम टूशन भी अब आज पता है आपको के आनलाइन टूशन दिया जाता है लेकिन होम भी खत्म हो गया आट देस साल हो रहे हैं तो क्रीबर ने इस बात को अब कोशिश करती हूं कि कहीं मिल जाए कहीं कर लूँ मिलता है लेकिन इस तरहां से नहीं हो पाता है बहुत परेशानी बहुत जादा यानिके मुश्किलों में यानिके वब गुजर रहा है कभी होता है काम ना क्योंकि जार से होम टूशन में इतने पैसे नहीं देते लोग घर में तो बहुत मुश्किल हो जाता गुजारा करना और दूसरा यह कि बढ़ा है आपको पता है यह आनलाइन लोगों ने वह कर लिया है तो वह आनलाइन में ही चले जाते हैं जादा तर तो घर में न हो नहीं पाया मतलब जैसे मैंने कहा कि आनलाइन अगर हम चाहें भी करना तो नहीं मतलब हमारे काम हो नहीं पा रहा हमारे रुकावटे हैं हर काम में बहुत रुकावटे हैं तो मैं कोई काम करना भी चाहती हूं तो नहीं हो पाता है बहुत मसले मसाइल हैं बहुत परिशा सुस्ट्राल मैं हस्बिन अकेले थे कोई भी नहीं था और साथ-सुषर का इंतिकाल हो चुका है अगर का अपका घर भी आपका रेंटी के बरे दो बच्चे है मेरे बेटा मेरा 20 साल का होगा है और बेटी तो बैटी जो है मेरी वोर्टिशन देती है बच्चों को ना हम लोग यानि के यही मतलब आगे ऐसी चीज को हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आगे यही हो लेकिन हमारे कामों में रुकावटे बहुत आच्छा आइशा आप से लिए अच्छा मैं जब इस प्रोग्राम के लिए आ रही थी ना त उसकी बनियादी वज़ा यह है कि यह देखा गया है शायद मैं गलत हूं लेकिन मुझे यह लगता है कि अमीर जो है अगर उसके पास कोई कोई कहता है कि भई बेटी की शादी करा दो या इस तरह के काम कर दो बढ़कर कहता है हाँ मैं करवा दूँगा ठीक है वो कुछ ना कुछ अल्ला की राह में दे रहा होता है अब हम यह कहेंगे कि गरीब तो करी नहीं सकता बिचारा कैसे करेगा गरीब के लिए यह है कि उसके पास जतना अमाउंट है ना उसमें से एक रुपया भी निकाले खुदा की राह में यह देने की आदत जब यह रखेगा ना अपन खुदा आपके लिए वो रास्ते हमवार करेंगे कि आपका वहम और गुमान नहीं होगा वहां से आपको रिस्क मिलेगा तो यह सबसे बहली चीज़ी है अच्छा दूसरा ही है कि हम बाज वकात ठक जाते हैं एक ही काम करते हुए नेकिन वक्त के साथ-साथ जरूरियात उतनी ज्यादा तरफ्की कर ली है कि अब उसकी जगा किसी नहीं किसी चीज ने ले लिए जैसे हम मारे पास घड़ियां होते हैं अब मॉबाइल फोन आपने देख लिया ठीक है तो कोशिश करें कि अगर ये काम नहीं चल रहा है तो मैं किस तरह से इसको अच्छे तरीके से निखार कर लोगों के सामने पेश कर सकती हैं अब अगर कहें कि ये नहीं हो रहा जो दूसरे लोग कर रहे हैं तो वो कैसे कर रहे हैं यानि कि वो कोई ना कोई एक्सपरटीज है उनके अंदर मौझू हम अपने अंदर भी कुछ तबदीली लाने की कोशिश नहीं करते हैं म कर ले नहीं थ्यांगे की किस प्राइन प्राना पढ़ा लिखा हैं वो मैंने देखा कि आज कल के दylon मैं वो टीचर और हर प्रोग्राम में आकर बैट कर वही बातें रिपीट करेंगा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा यह तो रिपीट कर रहा है रिज़न एस कि वो अपनी तालिम को कंटिनियू नहीं किये हुए ठीक है तो हर दोर के हिसाब से आपकी एफर्ट तबदील होती रहती है जब तक आप इस पर काम नहीं करेंगे हालाद बेहतर नहीं होगे नुर भाईजी बिसमिल्ला रहा हमाद रहीं देखें घजवे बदर कौने मजी फुरकाने हमीद भी माचुद है खजवे बदर में दो चीज़े हमें नज़र आती है अल्ला सुभाने मुट आला की नुसर आसमान से फरिष्टों को नुजल होना अल्ला की नभी के पास जिबरा आ चुके हैं कि आसमान से फरिष्टे उतरेंगे मगर नला की नभी सिर्थ सल्थ वाहां हिक्मत अमली और ईप्ना रहे हम्जा तुम यहां कहरे होगे अली तुम यहां खिड़े होगे आ आप हमाने काम ने रे हमारे आ चीज़े से गालता, आमाने के एक्षाब के लाने हिलां धला एकुर्द लाउं अफला यतदबरून अफला याकिलून कि तुम गोर फिकर नहीं रखते इस चीज़ को अपकेट करेंगे चीज़े बहरते होती रहेंगे रहा जैसे मिसाल के तरुब अब मैं कहता हूँ कि बंदिश है भी मिसाल है तो बंदिश हमेशा यह नहीं होते है जादू हो गया बलकि कभी-कभी हमेरे गुनाहों कहबाल हमारे सामने आता है मैं इनकी बात नहीं करा रहा हूँ मने वाली साब रहमतिला अल्याले के पास जब लोग इस तरह की लोग काते थे वो कहते हैं भाई बंदेश नहीं तुम्हारे गुनाहों का वाब ले देखो अल्ला तुम्हें किस बास से नराज हो रहे हैं तुमने क्या चीज़ ऐसा कर लिए बंदेश गुनाहों आजमाईश भी तो अल्ला की तरफ से हैं अगर तुम अल्ला के काईना वही रसूल देदी हाजी तो नूर भाई मतलब इनके लिए पर कोई ऐसा कुछ हम का बता सकते हैं कि यह सी किस चीज़ का विर्द करें कि इनके दमाग में और आइडियाज आए कि इनको मतलब इनके दौर और सीखने के लगए बड़ा अच्छा सवार आपका देखें अल्ला सुभानों के दो ऑचिँब काम 이제 इसामे या फताहु या करकिंद जो खोत आवा हैं, जो खताबा हैं जो जो जाकिरीन हैं जो एंकर्स हैं या फताहु या करणा में जादीन इससे यह होगा कि अल्लाव सुभाने मजीद की आया सुरह तहार में है या आप कराने मजीद फुर्काने हमीद की आया रब्ब शुरह ली सदर फर्माएगा और आपके पास आडियास आते रहेंगे आप उसको अच्छी तरकी से फॉलू करते रहें जितना आप अपको गुरूम करेंगे अपगरेट करेंगे अल्लाव ताला की रहमत हैं आप पर उतनी बड़ती चलेंगे मेहनत में अजमत हैं। यह हम जुमला सुनते हैं अपने आपको अप्ग्रेट करना होगा, पिर Allah से मागना होगा, पिर Allah सुभानावाद लाद अता कि देखे लिए उसमें मसदला होता है जो हम वे में आप बताते हैं ना तद्वीर पढ़िये इवरत कही है हमारी आध़त क्या है तद्वीर पदिखे शूर गया फत्व फत्तो नो फत्तु मुझत बन जाता है तदेखे कि यह फत्ता बद शूरू किया आखिर मैंने मैने है सो दफ़ा पढ़ ले तब हुए असर है यह तकरार जो का कुछ हुआ है कि हर इनसान कोई भी हर आदमी इतना साहे मार्फत नहीं है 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 एक दफ़ा कर प्रढ़ने से स्ब लिए किसी में गोर कर जा रहा हुँम है उंक lows आफर लिए हो लागा जाफर जो कहने लगे के जू सूर आ हम है यह इसम आजम है इसमे आदम क्या है कि फॉरान असर दिखाती है हुआ यह कि जब तालेब उटके उनके पास गया उनका सौधा फ़र दीजे तो रास्ते में यहां सोल्चा बाद मरहा करता है उस दो रास्ते में रात काफी दिन रूची थी रास्ते में कुट्टे ने घेल लिया उनको चीखने लागा उसके पर अब उसके पर जान बचाने के लिए रास्ता नहीं मिला क्या कुरूं तो जहन में कि आगले जाफ़र ने कहा था कि यह इसमे आदम है उसने एक मरता सौरे फात्या पड़ी भाग गया हुआ इस अलागी यह अब यह अगले दिन वापास है उनके पास का समय ले किसे मांग रहा है तो जो औराद होते हैं एक तो यह कि इसमें कामी हो कमी होती है कि हम गोर नहीं करते हैं इतनी तेज़ी था पड़के खतम कर देते हैं अचा फिर जिस वक्त हम तद्भी पड़ रहे हैं किसने विर्द बताया वो उस वक्त को मखसूस कीजिए कम से क ब्रेक लेने ब्रेक के बाद वापस आते हैं दिमागी सुक्मून मिल रहा है हमें एक केंशन अलेदा है कि जी हमारी तो पूरी नहीं पड़ी और फिर हमारी खौहिशात भी इतनी है कि हर आई दिन को नई चीज़ हमारे सामने आ जाती है और हमें होता कि किस तरीकी से हमें इस चीज़ को हासल करें बगार यह कि हम सोचे दे रहे हैं यह तनी बड़ी नेमत है हम उसका शुक्रिया बेदानी करते हैं तो आप लोगो में कॉल कर सकते हैं और जो हमारे दिन हमारे पास जहां पर मौझूद है वह आपको से वजीफा नहीं बता रहे हैं बलकि यह यह कांसलिंग भी कर रहे हैं और यह कांसलिंग हलो ह्2 यह लो शैरा व्लीकुम। देखिए मेरे चार बेटे हैं, एक बेटा होस्पिल्म में है और एक दो साल हो गए उसके भी पेट में सॉल्यू, सॉल्यू, मैं खडर परिशान हूँ, मुझे यह पताती, शोहर नहीं है मेरे, अच्छा, अब एक बड़े बेटे हैं, वो कमाने वाले हैं, वो तरह सही से कमात जिन्दगी गुजार रही हैं, लेकिन परिशानियों उसके साथ में, अब यह बताईए आप मुझे, कुछी नहीं कुछ बंदिश कर रही हैं, क्या है कुछ पढ़ाई के लिए, या कुछ जवा के लिए, या कुछ खैरात करने के लिए, जो कुछ भी आप बताईए मुझे क्या करूं, बहुत परिशान हूं, और हर जो नमबर आते में मिलाती मिलता ही नहीं, यह तो बुचारे उस बच्चे में मिला दिया, अल्हां का शुकुर एलाद लाद, यह बहुत इज़त के लिए, अब आप मुझे बताईए मैं क्या करूं, और बेटी एक बेटी है, मेरी क्यों बिए शादी नहीं हुई है कि अप्सारा इंगा उमर भी हो गई है, आच्छाू, चले, बहुत शुक्त रहाए सभी जी आपकी कॉल का परिशान है, बेमार भी है, हस्बिन के है नहीं, बेटी की भी शादी नहीं हुई और बच्चे के पास जादी नहीं है, और वही आजमाया और तीन दिन के लिए एक बजाहिर, पानी भी बंद कर दिया और खाना पीना भी बंद है, मगर जबान से शिक्वा नहीं हो रहा, मुझे हुसेन ने मैदानी करबला के उन आयाम में बता दिया, या तो इस जबान से शिक्वा होगा या पर शुकर होगा, अगर शुक रहोगे और ऐसे खुश हो जाओगे, कि अगर तुमारा बच्चा इस दुनिये से बजाहिर चला भी जाए, तो तुमारे हाथ में उसका खून का ती थोड़ा सा कत्रा भी आया, तो आस्मान तो उचागी कहोगे परवरदीगा, मैं तुस्से राजी हूँ, यहां इस वक्त क इस कौम का सबसे बड़ा अल्मिय राजी नहीं हूरी है, अच्छा घर है, जिस तरह जामिन मैंने पहले का, कि वो जब बाद आयती मुराद की कॉल पी, कि देखें, उनके पार रिस्ट तो है, हमें से अक्सर लोग हैं, क्या हम पानी के प्यासे हैं, मैं आप से सवाल करता क्या हमारे पास जूते नहीं हैं, क्या हमारे पास कपड़े नहीं हैं, हम पहले से ज्यादा अच्छे कपड़े पहन रहें, अच्छे जूते पहन रहें, अच्छे असाइश में, गरीब से गरीबतर भी, अल्ला सुभाना हुआ अच्छ अता फर्माया है, मगर उसके अब लिल्ला हमारी अलहम्दलला कहने का रवाज भी खतर मत जा रहा है ये मा की गोध होगी जो तर्बियत कहती है मा की गोध थी ना हसन और हुसें की बीबी फात्मा रदियाल्ला होता है रात में खंख खिलाती है इसलिए कि बच्चे फजर में तहज्यत में उठ जाएं और कुछ दूँ तो उनको कहो कहो अलहम्दलिल्ला ये तर्बियत वाला मामला आज से करना पड़ेगा दूसी बात अब ये कि अगर मिसाल के तो पर को रुकावट है सूरे बकरा की तिलावत कीजिए और खुदा का वास्ता सूरे बकरा पढ़ेना तो सूरे बकरा को कभी समझ क पढ़े法 मैं कहूंगा एक चीज होती है एबादत एक चीज ये यादत next he 18 करते मैं को बतुरे आदध करते एक मरता बील्ला को अलला समझ कर बकारेना सारे मौनलट रिजा है अचा। आप से पूछ पाई तिलास मैं जाओंगी आप से परे जानू फिर अलामा साहब के पास आओंगी यह तसरूर करके कि अल्हा पाक हर चीज़ को काटने पर तोड़ने पर खत्म करने पर कादिर हैं इनल्ला अला कुरिशन कादिर के कफरस से विड़ करें दूसरी एक तजबीर रसूर करीम वभी हम्दी ऐस्तख्फिरॉल्ला इसमेर अल्ला की तजबीर शामिर है तो इसके उल्में एकराम ने जो अगरे रवायत कि अए है कि फजर की सुननेतों के बात और फ्रस से पहरे सौ मरतबा के मस्का पड़ लिया जाए सुभानलाए वभी हम्दी सुभानलाह आल रजीम वभ ब오 हमती तो इसकी बरकत से इंशालल Alexandria मिलेगा. और सुबह के वक्ड में वैसे भी आता है कि रिस्त उस्त कहई होता है न ह TVाुआ जए हमारे तो पसना है लोग सुभा उठते ही नहीं है, सारा दीन गुज़र जाने के रगा जोहर की नमाज के बात लोग उठना शुरू करते हैं। पता है कि तंख़ा हमारी फिक्स है तो इस तक्कर में रिस्क की तराज में कोशिश ने करते हैं। कि पहली पे तंख़ा मिलनी है। लेकि तंख़ा भी हमारी इस बरकत के रहा से चल ली होती है। हम जो जिकर असकार कर यह खुशाली यह चीज़ा हमें बता जीए कि एक खाने पीने का माज़ का पूरा एक मैनेजमेंट सिस्टम होना चाहिए। फिर उसके अंदर जो हज़रत जाकूब लेकर लेकर आना जाना तो एक पूरा यह सेशन है तो शॉर्ट सामरे बता जिए कि इससे पता लगता है कि एक तो हज़रत यूसुफ अलगी जो पूरी एक नामिक सी पॉलिसी थी वह उन्होंने वह पर इंप्लिमेंट कि उसका और दूसरा ही हज़रत जाकूब अलगी बलके बेटों को तिहार करके वहां पर बिल्कुल एक्जीकुशन भी बड़ी मैठर करते है शापीर उसेंट सा अच्छा शबीर भाई आपके में बात समय आपके मुसल्सल काम भी करें आप क्या काम करते हैं कपड़ों पे अच्छा इंडिस्ट्री जिए ठीक है और आपको कहां पे मसला लग रहा है किस सवाले से वजीफा पूशना चाहते हैं अच्छा रेगूर काम नहीं चलता आपका तो ऐसा है कि आपका काम जो है वो तर सलसल से कोई रिकावर कोई बंदेश वगारा कुछ इस रहसा तो नहीं है लिए अच्छा अलामत सभ आपका देखिये मैं आपका मॉले काईनात का वजीफा कह लीजी अखिया फ़सको लगे कॉड़ कारिए कि मौला काइनाद दें तो उससे उनकार नहीं है हम मार्किन चीज़ खरीदते हैं तो देखते कंपणी कौन से अच्छी है जतनी बड़ी कंपणी होगी उसकी गारंटी पर यकिन करते हैं तब रसूल खुदा के बाद अब दलतरी शक्सियत मौला काइनाद मौला काइनाद कहा तो एक काइना फस्वार ला जा रहा है आट है और अफस्ति हैं मार्श दुनियारी भी है और मार्श आखरत भी है इंसान चाहता है जब तो श्रमाश आखक चाय मंसला, फजलाश, फिर मुसला, इला तुलु अधु मम्स proof में उठकर, खदा की बारगाँ में, मुसल्ले पर बैठकर, इतनी दिए तक बैठे रहो के सूरश तुलु हो जाए, कहाए मेरे रशाने वालो, इसकी आदब तुम बना लो, इसके आदो तुम बना लो ये एक अमल जो सवा घंटे का जिड़ घंटे का होगा जाद जादा ना ये 24 घंटे में शहर शहर करिया करिया मुल्क ठोकरे खाकर जिस्ट ढूंड़े से बहतर है तेज़ घंटे गारंटी में ले रहा हूं एक घंटा तुमसर्फ कर दो तुम्हारे दोने रिस्क की जिम्मदारी में मेरी है अच्छा इसम है क्या देखिए जैसे के मुस्टाब कह रहे थे उसी समय के बात यह है कि बैंक की टाइ फजर में उठके मसला यहां पर लोग साही राज जाते हैं फिर चले जी फजर का टाइम होगा फिर फजर की नमाज पढ़के सो जाते हैं अच्छा लोग यह कहते हैं कि जना भी हर चीज़ में नमाज की ताकिंग करते हैं देखिए कार्थूस हैं मेरे पास चलाना चाहता यह हैं कार्थूस इनकी पिस्टल यहां नमाज है नमाज पर फिट करोगे फिर चला होगे तो असर करेंगे नहीं है बगाए नमाज के चातने हैं कि सारे औराद भी असर कर देगे बड़ी कराची वाली है कि कराची वाली है सम्झाने के असान लफ़ लिए भी है तो जुम् बता रही हूं और यह गैरेंटी है कि अन्शाला लादाला का वाली है कि इसे शॉप में दाखिल हो रहे हैं या घर में दाखिल हो रहे हैं और आपने पढ़ना है सुरह इखलास सही है यह आप करके देखें मैं सौ फीसद यकीन के साथ कहती हूं अल्ला लादा आपके हालात को बदल देंगे और यह एक से दुकान में चाहिए अपने घर में एंटर हो और यह बच्चों के अच्छा जब आप दाखिल होना तो धीमी आवास से ना पढ़ें जैसे बच्चे आपके साथ हैं तो कोशिश करें कि आप बलंद आवास से पढ़ें और बच्चों को भी सिखाएं क्योंकि व हो गया दूसरा अमल मैं आपको बताती हूं कि रात में सोते हुआ आपने सुरह वाकया की तिलावत करनी है एक सहाबी थे वक्त नजा का आलम था हम बहुत शदीद बिमार थे तो इतनी ज्यादा शिदद थी उन पर बिमारी की तो उनका हजरत इसमान ने कहा कि मैं आप पैस किया होगा लेकिन हजरत अब्दल्ली औनа सुझत है बहूत ज्यादा मुदमेन नहीं का नहीं पैसों की ज़रूरत नहीं है अचा क्यों ज़रूरत नहीं है वरने का मैंने अपनी बच्चीयों को सुरह वाकिया सिखाई हुई है ठीक है तो अब आप समझ लीजिए कि सुरह वाकिया कितनी अहमियत की हामिल एगी हदीस मुबारका मैं बता रही हूं आपको तो कोशिश करें कि सुरह वाकिया को ऐसे थाम लीजिए फिर आप देखें अच्छा इसमें ये भी होता है हम एक दिन अमल कर लिया दूसरे दिन छोड़ दिया फिर अमल कर लिया फिर छोड़ दिया तो वो रुकावटें आती रहेंगी लेकिन अगर आपने इसको जारी रखा हमेशा करते रहें ये यकीन रख लें कि कभी भी आपके रिस्क में और मधिया इससे बड़ी नहमत क्या होगी कि हम रोजाना खाना खाते हैं बगहर मांगे खुदा हमें मिल जाता है अगर हम उसके एहसानात को देखे न सुरह रह्मान का थोड़ा सा मतालग करें तो कितने हैसानाते हैं सूरच सितारे सियारे भूल पौदे पत्ते सब इनसान के लिए बना दिये गया इसको सजा दिया गया उस पर भी हम नाशुक्री करते हैं हम यह सोचें कि उस जमाने में हम थोड़ा सा पहले पीछे की तरफ जाएं तो लिबास तीन से चार हुआ करते हैं अब आपकी कबर्ट लिबासों से भरी हुई हैं उस पर भी शुक्र अदा नहीं करते हैं तो यह हमें शुक्र करने की भी जरूरत है और वजाइफ साथ साथ पढ़ेंगे सबसे बड़ा वजीफ है यह कि आप शुक्रे खुदा करें यह बड़ा इंपॉर्टन है और चूंकि जम सब्सक्राएं oldest करदा है तो और यह जो है आपको अलाएब अड़RO мат dads रह्मते दस बर्कते मॉंगते हैं फ़्ट कम बघ्ड़ीत मैं हदीच में एक दृट पढ़ने पर क्या होगा दस गुनाहों को मिटाया जाएगा दस बर्कतों का नुजूल होगा रहमतों का नेकियों का इजाफा होगा, ये दोनों फरिष्टे ना, नेकी के वक्त हरकत में आता है, बदी का बदी के वक्त, लेकिन जब आप दुरूद पढ़ते हैं, नेकी वाला नेकी लिखता है, वो कहते हैं, बड़े मोज़जे है इस दुरूद के, अच्छे यह मारे साथ मिस्स आ बच्चे जॉब कर रहे थे, बच्चों ने जॉब आई साथा, छुटियां करते रहे हैं, उनकी जॉब छुट गई, बहुत हम लोगों ने अपने आँखों से सब कुछ ऐसा देखा है, कि मैं कहते हैं, उपर जाना तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब नीचे आते बहुत तकलीफ दे आमले हैं, बच्चे आपके छुटियां क्यों करते थे जॉब से, नहीं दिल लगता था ना शोहर का दिल लगता था, नहीं बच्चों को लगता था, और पहले मैं जो चीज दिल चाहे, कभी ऐसा नहीं सोचा कि मेरे पैसे नहीं है, मैं जो दिल चाहता इतने अच्छे हालाते हैं, मेरे सामने सामने हमारे हम खुद परिशान इस बात के लिए, कि ये हुआ तो क्या हुआ, मैं अब कुछ ये नहीं कह सकती, क्योंके रिश्टार तो खुश हैं, हाँ, गैरों को दुख है, हक्रीकत मैं जो बता हूँ, वो बताते भी हैं, क्यों कर मैं ख्रामr, और एक बीस, आचा किन और जिन कौन सी ऐजय थी इक ती, इस वक्त रालात बहुत बेदर थे, थर्टीन में थे, वो शिक्स्टीन इस wise तरीक से बहुत उच्छे बहुत, बहुत अच्छे और की बच्चे किती, बज़िया है, बच्ची है मेरे मेरे तेरा सालम क तेरह साल की अपकी बच्ची है, हजबंड आपकी कोई काम नी करते है अबी? उनका बिजनस ना मैं बतार हुँ ना बिल्कुल ऐसा हो गया कि वो बस कहते है बिया दिली नहीं लगता हूँ वज घर भागने के करते हैं कि अजीब सा ना घवराइड होती है वह पर तो फिर वो आईसा है साब ने का कि आपको बिजनस जो है वो खतम होगया चले हम इसका जवाब लेने की कोशिक करेंगी चोटी सी ब्रेक की बाद कहीं मचाईएगा हमारे साथ रहेगा ब्रेक के बाद एक बार पर से खुश्रामदेद कहते हैं एक तो मानल भेन पहले भी मौजूद थी यहां पर और बताल थी कि कैसे उनकी मिया का जो कारोबार है वो एक दम से ठाप होता चला जा रहा है और क्योंकि मिया का इंटरेस्स खतम हो गया था तो मैं कोई एक लिए उस पर वजीफा ले ले लेती हूँ फिर मासाद शुमाईला एक और बहन मौजुद इनका मसला भी सुनेंगे मैं आप से शुरू करती हूँ अगर कारोबार में कोई बंदेश है रुकावटें हैं तो उसका सबसे आसान हल आसान तरीका अपने पढ़ना है सौ मरतबा इसकी तस्वीर करने हैं इन्शालला जो भी रुकावटें होंगी अलब आला इसको दूर फर्माएं यह भी शर्त है कि आपने जाना भी है तो यह सुस्ती को खत्म करने के लिए भी बिस्मिल्ला रहमान रहीम देखें सुन्त फजर की सुन्त और फर्स के दमिया सुरत फातिहा एक तालीस मरतबा वारी सार रहमत बहां बहां करमाते थे कि जब भी कुछ तरह मरीज हो बिस्मिल्ला कामीम सुर फातिह के अलिफ लामिन के अंदर इदगाम करना है इंकलूट करना है बिस्मिल्ला हुआ है इसके लावा भी आठ नौ दस मुहर्रम रहराम जो रहा है हमारी हैं जो लोग असकार वजाइफ करते हैं खास होब बड़ा एहत्माम करते हैं इसका आठ, नो, दस कोशिश कीजिए कि उस दिन रोजा रख लिजिए उसके बाद या लाह, या रह्मानो, या रहीम, तीन अल्ला सुभानों वतला के नाम या लाह, या रह्मानो, या रहीम, किसी भी किसम की बंदिश हो, जादू हो, कोई भी वामलात हो अगर पढ़ सकते हैं तो लाह आपको तव्फिक दे तो उन्नीस सो मरतबा, क्योंकि बिसमिल्ला की आदाद भी उन्नीस हैं, वहते मौला काइनात की जो आदाद मी निकलते हैं, इस निस्पत के साथ आप पढ़ेंगे उन्नीस सो मरतबा, या लाह, या रह्मान, या रहीम, अभी पीर, मंगल, बुद, आठ, नौ, दस, महरम, अल्हराम को, अल्हा आपको और तव्फिक दे, तो पिर आप एक हजार मरतबा सो इखलास भी पढ़ें, या आठ महरम को भी एक हजार मरतबा सो इखलास, नौ को भी एक हजार मरतबा सो इखलास, और दस को भी, किसी भी कि किसम की बंदिश होगी कारुबा में रुकावट होगी किसी भी किसम पर जादू हो इशल्ला वो इस असकार की बरकत से खतम हो जागा अन्शालै अलामस صاحب दो तजबियात के अपनी अपनी आदद बनाएं अबोला अपनी दूरत के बाद बिस्विल्लाइ रुमारे रहिम रब्बे अन्नी मगलूबून फंतसिर नमाद जोहर एंके बाद पिश्केलावा जिस सुरे इखलास की रह्मानी साथ में कहा यह तो ने उने खास ऐयाम के वाले से बताया आट नो दौड इसके वाले से लेकिन आदद बनाएं कमजक एक तजबिर रोजाना क्योंको सुरे इखलास वाहिद सुरे करण करीब की तमाम सुरे के अपने अपने अज़ाबात है तिकर सुरे इखलाओ जो है है जो कहते हैं कि आउल राउंड सिफात की हामिल सुरे इखलाद दो है इसको आदत बनाए और परदने के बाद इसको बीबी फात्मा को हधिया करते हैं ठीक है उनको हधिया करते यह मेरा मुझाहिदा भी है और तजर्बा भी है तो इसका नतीजा महसूस किया है कम से कम इन द इंदिश खतम करने के जो अक्सर जिकर आ रहा तो इसके लिए आयत करीम है ला इलह लांता सुभाने के इंदिन कुन्तुमिन अव्जालमीन रोज आना 313 मरताब पढ़ें पर जुम्ह के हवाले से बार बार पूछें कि खास जुम्ह के हावाले से वजीफा तो सुरे जुम् तकार हम इसको उडव में पढ़ें करें के अगर तो अब इतना सवाब जो अर्बी पढ़ने का सवाह यजिए सरकारी इना तो सरकारी अफश अले पूरी उर्दुमें अचाल सो पड़ेंगे लेकिन यह आ अर्बी में कुश हिक औहने घ्झाने और अगर कि पर झेसंगे आन माइक, माइक, माइक. मेरे खड़े हो गए हैं थोड़े बसी इलाज नहीं हो पा रहा है हमसे क्योंकि हमारे पस वसाइल नहीं है और कोई जरीया नहीं है काम काज का तो इसलिए मैं चाहूंगी कि मुझे कोई वजीफा ऐसा बताएं जो बेटे की जो ऑपन हाट सर्जरी होने वाली है इंशाला होंगी इंशाला लेकिन हम नहीं करवा पाए ना जी क्योंकि पीछे भी मेरे दो बच्चे चोटे और घर में कोई ऐसा है भी नहीं जो नहीं समाल सके और आपके जो हस्बिन हो क्या काम करते हैं हास्बिन मेरे पढ़ देगे हिसाब से काम कर सकते हैं क्योंकि वह ज्यादा मह लेकि इनके रिस्स में अजाफा कैसे उसकते हैं और गयर से असबाब ऐसे पैदा हूं कि इनके बच्चे की ओपर हार जो सरजरी है वो हो जाहरा है रामसे बच्चे को भी और शोहर भी और अगर सब सुन सकें तो बहुत ही अच्छी बात है अगर सुरह रखमान को तिलावत किया जाए जैसे हम सुनते तो हैं अगर जैसे ये खुद हैं अगर ये खुद तलावत करें या बच्चा तलावत करें या शोहर तलावत करें किसी भी वक्त कोई मखसूस वक्त बना लें और उसमें एक बंदा तलावत करें और बाकी जो हैं वो सुनें उसको तो जितनी दौा है, मिसाल के तौर पर आपके ये जो अम्राज है, अल्ह ताला उसको शिफास से तब्दील करें, क्योंकि अल्ला, देखो, हम ये समझते हैं कि ये जो विमारी है, कभी इलाज नहीं हो सकता, अल्ला जो चाहे ना वो सकता है, वो तो मोजिस नुमाएं, हाँ, तो जब अर अगर नहीं पढ़ेंगे, तो डेली बेसिस पर कभी ऐसा होता है, कि नहीं आप पड़ पाते हैं, तो उस दिन अगर अलैदा अलैदा हैं, उस दिन एक साथ नहीं है, तो हर बंदा अलैदा अलैदा उसको सुन ले, ताकि वो जो आपका एक सिलसला चल रहा था ना, वो रूक बच्चे के लिए जितने लोग जो हार्ड पेशेंट्स हैं उन सब के लिए खार्द निजामुदीन और रहमतुलाली का एक मजर्विक अमल है वो ये के सलामुन गौलम मेरबिर्रहीम सुरह यासीन के अंदर वो आपको 313 मरता पढ़ना है एक जग के अंदर रोजाना एक ताजा गुलाब को रखना है गुलाब को रखने के बाद 313 मरता सलामन गौलम मेरबिर्रहीम को पढ़ना है गुलाब का पाने इस्सामाल करते रहेंगे और वो गुलाब की जो पत्या होंगी वो उसको पूरा दिन वो खाता रहे तो इन्शालला यह जो तकलीफ होती है उसमें बहतरी भी होगी और उस ही है कि जो मौामलाइत इन्शालला बहतर होंगी अल्लाब कोई ना कोई अजबाब पैदा फरमाएगा दूसरा यह कि जिसे कि आज जुम्ह की दिन के हवाले से रहे अगर कोई भी शच्क्क जिसके वालिद या वालिदा सबाब करे के यातर जो बचणिद को अजबा आ जब्चीbels या अपने वालिदेन को एसाले सबाब पर कि और माशिदों और ऐसाले सबाब करirmाएका जिसना पहले आपके सवाल ता है शुरू में कि जो शहीद हो जाया उसको रिस्क कैसे मिलता है वालदेन का विसाल हो चुका और आपकी जो दौा है वो उनके रिस्क का सबब बनने हैं जो जो शुरू बते इलाला की सूरत में तो अल्ला सुभानाओ वतला आपको यहां यह बदल अता फर्माएगा कि आपको किसी से मागनी की जरूवत नहीं पड़ेगी अल्ला सुभानाओ वतला आपको खाजाने घ्याब से अता फर्माता रहेगा तो सभी इस तरह की जो फैमिलीज हैं वो चलते उटते बैटे या मालीकू या रजाकू या मालीकू या रजाकू या कोई सब या लाह का इसन या कुरान की कोई सी भी आयत या सूरह कौसर सूरह कौसर के हवाले से बड़ा बच्छा है सूरह कौसर आप पढ़ें और आप ये देखें कि बीबी फात्मा रदी लाह उतार रहने के खास पर इसको इस साले सवाब कीजिए आप सूरह कौसर जितना पढ़ते रहेंगे आप सूरह इखलास पढ़ते रहेंगे आप आपके रिस्की मुश्किलाद और बंदिशों को दूर फरमा देगा अच्छी एक कॉलर हमारी थी थी साथ में उन्होंने खर पीछे बात कि हर इसा भी नहीं कि बेटा उनका कम कमाता भी ठीटे ही टाक है लेकिन उनका बेटा ना उनसे बात करता है और नाही माको खर्चा देता है इसके लिए माक Mir रिना मजा है प्र था जिसांदा सब्सार भी जो पर पांव तेन Стatut क्यां आक हैं को एक दिन में करने ही सबसे पहले तमाम आफकार से उसको करने के बाद इस आफ़ानी के बाद ऐस कि अव्य सारी फैमिली मिलके सकती 가지고 यह कि पहले दो दिन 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 प veg बो चाहए सके बाद बक्गा अराद यह पर ब cheese के बरस की नहीं देता है बलकि वो दवा देता है जो कुछ आपने इस्तमाल किया हुआ है उसको पहले माइनस करता है वो हो जाएंगे आपके बॉड़ी हो जाएगी फिर उसके दवासर करेंगी तो यह जो कलमा ताउज है इन चीज़ों से है कि अच्छी पिर नदर बद लग यह कहीं चले गए असरात जो कुछ भी है पहले उनको किलर करेंगे ताकि फिर वो औराद अपना असर दिखाना शुरू करें एक तो यह चीज़ों गई यह सब के लिए है जिए उनका सवाल आया है उनके लिए भी यही चीज़ों प्रजीम है अपने बीटे का नाम कागश स लिए इस नियत से यही कलमा ताओ जो है मुहबत के लिए भी और किसी जालिम आफिस्वते बचने के लिए भी नियत पफ़त होता है लिखें जब सौमर्दा पढ़ें तो उस नाम के पड़ दम कर दें ठीक है अपने बेटे की लिए भी बिल्खुसुन के जो कैंसर वाला मस इंसर ही कि एक दो कि वायसे मरीजों को देखा है लमदुलिल्लह इसके नाम की फिस्फ़त थे लागी करकता है कि इसका कि आ हुआ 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 है यह मजीदों की एक हजार बार पढ़के फिर रुजाना पढ़के उसको दुआ समझे ना सब्जाने मैडिसंस है भी है बिल्कुँ भी के साहिड़कूर, सारी है जर्टी रहें है हिसा हीं जर्त हे इनको पूरे जो आफा पर साथ अर ये इनकी बेटे को जो जा गए हो या कोई भी ऐसे हाट का प्रॉब्लम हो उनके लिए पूरी सुरह अलम नश्राइस में दोनों जिकर इन्नमा अलम उस्तर युस्रा भी है कि हमने आको सीना खोल दिया और आपसे बोज अठा दिया अल्लदी अनकद जहरक जिस बोज की वैसे कमर टूटी जा रही थी तो यह जहन में रखेंगे जिनके जो सद्मे से परेशानी से डिप्रेशन से एक बोज दिल पर आ रहा है कमर टूटे जिसकी वैसे एक मशक्कत महसूस हो रही है लपाक इस दूपा की बर्क से बेटे का जो प्राब्लम मेरा ब्रॉबलम से पर आगर अब आुस यूसरा कमसख कम रिक्टाय सूर्स मरतबह डेली पढ़ें इसको इस Нcup से तो एक हजार मरतबह पढ़के पानी भी रख लिया कि ये मरतबह पढ़ना है पिर उसका पानी थोड़ा थोड़ा पीते रहें तो इंशालों असकी बरकत से तमाम अमरास से और का इंसार से शिफा मिलेगी अच्छा मैं बेटा बात नहीं कर रहा है तसवर के अंदर 21 मरतबह सुरत अल इखलास पढ़के तसवर में अपने बेटें पर दम करते रहें वो बच्चे जो नाफरमान है या राप्ता नहीं करते हैं माबाप से वो तो साही कि अल्लाहुमा या लतीफू या वदूदू कि नाफरमान है और हुदूर ने फरमा हुमा जन्नतुका वनारुका वो तमाम बेटे और बेटियां देख लें आप दुनिये कितने भी बड़े बिजिसमेंट बन जाएं साहिब सर्वत हो जाएं अगर आप अल्लाह उसके रसूल के नजदीख अगर आप नाफरमान है अल्लाह उसके रसूल के नजदीख कामियाब नहीं तो आप बत्तरी नादिए वालिद जन्नत भी है वालदा जन्नत भी है अब सुनिए वह वालदा या वालिद कि जनके बच्चे बत्तमीजें नाफरमाने वाल्लाहुम्ह या लटीफु या वदूदु एक सो अननचास मरतबा अगर खाना पीना है तो अच्छा है कि चीनी में दम कर दे हैं उनको इस्तिम बड़े सिर्राम करें 0 right link in की यहां पर भी आप दाखिव्र हैं कोई भी नहीं है एविंके खाली है खरहा आप जस वक्सवागव बचे भी बड़े भी सब सलाम करके दाखिल होंगे, सुराइखलास पढ़ेंगे, ठीक है, और दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, और उसके बाद आप नॉर्मल जैसे काम करें, इसी तरह से जब आप जाते हैं, अपने शॉप वगेरा में भी, तो कुछ चीजें जो अपनी जिन्दगी में शामिल करने, एक तो सत्का देना, राहे खुदा में खर्च करना, जितना आप खर्च करेंगे, आपके रिस्क को बढ़ाएंगे, फिर अल्ला पर तवक्कल रखना, और ये दिहान रखें कि जो कुछ आप कमा रहे हैं, उसमें हराम का शाहिब आप बिलकुल भी रही होना है, उसमे बुष्रा साहिब, आप हमारे साथ कॉल पर मौझूद हैं, जी, जी बुष्रा जी, क्या चाहेंगी, जल्दी से पूछे, वक्त मुक्तसर है, और टिल्ली विशन बंद रहे हैं, तो ना मेरा बेटे के लिए, बेटे ने ने आप किया हुआ है, बेटे ने क्या किया हुए, खुदा के लिए अपना टीवी बंद कर दीजे, पता है टाइम इता मुखतसर होता है, फिर रम कॉल नी ले सकेंगे आपकी अच्छे छी होगाई कि एलगे इतली के लिए की इतली के लिए और इतली के लिए अच्छे ठीक है इतली के खिर प्लाई कि और है नकि बेटेने और वो जारी ही कि जिनका सफर भी स्मूत हो और रुकावट हो भी खत्म हो तो क्या जल् diferença आप आप किसरत करते हैं सुरह फातिया की कसरत करते हैं इंशाला जो रुकावर्ट परशानी आजमाईश वह खता मुझे की एक बात जो मेरी बहन भी कर रही थी आप भी कर रहे थी वह कारूबार जहां जूट होगा वहां बरकत कभी नभी इसलाम की अदीश मुबारका है कि जब कोई जुढ बोलता है तो फरिष्टा उसकी बढ़र से एक मेल दूर हो जाता है अब estasfi सबसे सबारे जितने लोग देको रहे हैं रह्मत कौन लाता है देने वाला ला फरिष्टे लाते बर्कत कौन लाता है फरिष्टे लाता पूर्छात्तों को अपने से एक मेल दूर चुटों कोम चूबता है जब बोलके फरिष्टों को अपने से एक मिल दूर कर देंगे आप लाग जो हैं वह करते रहे आपकी घर में करें अपमें जिन्दगी से जूट को खतम कर दें ताकि फरिष्टे आपके करीब आना शुरू हो जाएं जब फरिष्टे करीब आएंगे आपकी द्वा को आमीन की मौन लगा के आस्मान पर जाएंगे कोई द्वारत नहीं हो अच्छे सफर पर कोई जाना चाहता हो आज तो मौन बहुत हो लेकिन अच्छे रोजगार करका मुल्क से बाश जाना चाहता हो तो और होता है कि काम पहले कर लेते हैं दूआ बढ़ आते हैं कि हम पहले किसे कहां मूफ करना वहीतर है जहां रह रहा हूं यहीं पे है या पाकिस्तान किसी और सब चल जाओं कि क्ष्वा जा आम के लिए राइब है निकलता है अलगर जमीन वही है तो कहते है कि हमें कहीं मूफ करने से पहले कि अपलाई करने से पहले कि साहिब रिर्द को पूछना चाहिए कि आये यह सफर करो है यह यह इस फिर पर कि हाँ आपका सफर पाकिसान दे बाहर बेतार इसके लिए और कहां चाहिए हमारे काम क्या होता है मर्दी से काम गड़ लेते हैं आप तो हमाई अफास्त करना अल्हा रसुल को चोगिता सुड़ी है हमारे ठीक है काम अपनी उर्जित कर रहे हैं पिर आप हमारी निकाम कर चले गए जब फ़स गए अब अल्ला तु निकाल हमें सारे फैसे करें अपने मुझाब्स में पहले से आड़ कर ले ना जी इसने का ड़्य होता है इसतारा का आजा इस तखारा इस तखारा इस तखारा भी मर्जिका चारे होते हैं कि इनकार ना आजा जाए किसी के ना तो है के एक काम और यह नहीं हो रहा है यह काम क्यों नहीं हो रहा हर चीज का नजाब मिजाद थे असान मिजाद आज मिजाद आ लाही यह मिजाद की 6-7 आजो नहीं ल Cl जो फजर से पहले कुछ वक्त सारे पहले चाहते हैं बड़ा कुबूलित के वक्त है वसक्त पूल को सनाड़ा होता है और बाहर जाने के लिए वजीफ़क बता दो हिजिनस सुरातल मुस्तकीम 313 मरतबह किसी भी टैम पढ़ने हैं अशा की बात पढ़ें जो भी बन रास्ता हो कि एल्ला मेरे लास्ता बना जाना है एक तो यह दूसरा काफ हा या आइन साथ सुरे मर्यम का पहला वर्ड है यह कहीं इंटर्विव जाना हो कहीं वीजा अपलाई किया वह हो कि स्कॉरशिप जाना हो अपने मुल्क में वह बाहर जाना हो तो काफ हा या आइन साथ इसका उपनली विर्द रखें तो इंशालला लपाक रास्ते बनाएंगे इंशालला जी आईशा इसके लिए बहुत आसान है पुरान मजीद में भी यह दौा मजगूर है बिसम लाही वाला हम्दुल् कि पढ़ लें और दौा कर के लाहर उस सफर को भी मरी लिया असान करें और वहां मला ही दौा को पढ़कर ग्यारा मरतमा की जाए तो अशालिण अनका सफर भी आसान होगा आगे और अला तरफ साथ-दौ यहां जो नौजवान हैं उनको मैं इनसे अपील करूँगा कि वो अपने बच्चों की तर्वियत करें और उनको दौाई याद करें को अच्छी चीज देखे तो माशाला कहने की आदत डाले कुछ चीज मिल जाये तो अलहमदुल्ला कहने की आदत डाले काड़ी बेढ़ें त गाड़ी के सवार होने की आदत डाले को कब अस्तला हम अलेक्म यह अहल रखबूर कैने की आदत डाले की जिए जब जब जबान पर अलबाए बच्छी बात कि आपने बच्चों की तर्वियत करें तो इसमें यूज़िली जो हम कहते हैं वो खवातीन से कहते हैं कि आप पर उतना ही फर्द है कि अपने बच्चों की वैसी तर्भियत कर उनको वैसी दूएं सिखाएं जी क्यों नहीं है खाली खातु जम्हदारी थोड़ी है तोड़ी है तोड़ी है आज जुम्हे के वाले से वैसे भी ड्रिस्क ओवरॉल जहनी सकून और डिप्रेशन जो आज कर मारे च्ति फ्रोड़ी से बच्चों को भे हो रहा है इसको चैंश ईसको भागाने के लिए इसको दूर करने के लिए हम क्या पढ़कर में से हैं दोप अधासी डिप्रेशन इन तमाम चीज्जों के लिए लाहाला लाह खुळ खुद लाह बिला कसर से बिढ़ करें इंशालला डिप्रेशन दूर होगा लाह चाहिए सूरे नास भी कसरत करें, अक्सर जो आपको इंजायटी नजर और हसर की वस्य हो रही है, लोग अब माशाला नहीं कहते हैं, तुम बड़ी महनत करते हो, यार तुम ठकते नहीं हो, तुम बोलते रहे तो यार ठकते नहीं हो, जब कोई इस ताना बोले, आप फौरां तीन पढ़के अपने बड़ी में करते हैं, बहुत प्यारी बाद, आप तमाम तो लोगों का बहुत शुक्रिया, और आज के जुम्ह का दिन है, ये मुबारिक दिन है, तो जुम्ह की नमास के बाद भी, अपने लिए दौा कीजेगा, और हमें भी अपनी दौा में बहुत जार याद रखेगा, शादरी अबादरी इंशाला आप से मुलाकात होगी, अगले हफते, अल्ला हाफिस.